अब हम देखेंगे कि telnet को कैसे ब्लॉक करना है, ssh को कैसे ब्लॉक करना है, web server एक्सेस को कैसे ब्लॉक करना है। अब इससे पहले वाली वीडियो में हमने देखा था सारी services को हम ब्लॉक कर रहे थे, जहाँ तो एक एड्रेस से, या नेटवर्क से, या किसी भी नेटवर्क, किसी भी आईपी से हम उसको ब्लॉक कर रहे थे। पर अब हम सेलेक्टिव ब्लॉक करके देखेंगे। मीन हम देखना चाहते हैं कि ports को कैसे हैंडल करना है, किस पोर्ट को ब्लॉक करना है और उसको ब्लॉक करने के लिए क्या रूल्स हैं, और इसको भी हम इनपुट डायरेक्शन इनपुट डायरेक्शन के अंदर देखने की कोशिश करेंगे। तो हम दो चीज़ें करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि जो पहला टास्क होगा कि भी एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट जो ग्यारह है वो इसके web server को असेस ना कर सके, ये हमारा पहला टास्क होगा। दूसरे टास्क में हम क्या करेंगे कि भाई जो है ये जो है हमारा एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट ग्यारह है वो इसके यहाँ पे ssh ना कर पाए, telnet ना कर पाए। बट हम दो रूल नहीं लिखेंगे, एक ही रूल से काम चलाना चाहेंगे, वो हमारा दूसरा टास्क होगा। अब हम यहाँ पे firewall पे बैठे हैं, हम पहले केस में web server को ब्लॉक करना चाहते हैं। traffic कहाँ से आ रहा है? ग्यारह से आ रहा है, जा किधर रहा है? firewall की तरफ। दूसरे केस में भी हम यहाँ पे क्या करना चाहेंगे, यहाँ से telnet ना कर सके, यहाँ से ssh ना कर सके, तब भी हमारा जो traffic है वो किस डायरेक्शन में आ रहा है, हमारा इनपुट डायरेक्शन में आ रहा है। तो हम यहाँ पे जो रूल्स लगाएंगे वो किस डायरेक्शन में लगाएंगे, इनपुट डायरेक्शन में लगाएंगे। जो जो हमारा अब अगर इसको हम एक्सपेक्ट करना चाहते हैं तो पहला टास्क क्या है कि हम ब्लॉक करना चाहते हैं असेस web server की असेस, जो web server हमारा firewall पे चल रहा है, हम चाहते हैं कि क्लाइंट 11 उसको असेस ना कर सके। तो एंड रिजल्ट क्या होगा कि क्लाइंट 11 web server को असेस नहीं कर पाएगा। पर अगर हम क्लाइंट 31 से बैठ के करने की कोशिश करेंगे तो वो देखेंगे करने देगा। सेकंड केस में हम देखेंगे कि telnet और ssh को ब्लॉक करना है, तो एज सच हमें दो रूल लिखने पड़ेंगे, पर हम दो रूल नहीं लिखेंगे, दो रूल की बजाय एक रूल से ही काम चलाना चाहेंगे। तो सबसे पहले हम ध्यान रखना कि ये जो हम टास्क वन परफॉर्म कर रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर जो हम रूल लिखेंगे, एक एडमिन की काफ़ी सारा टाइम लाइफ के अंदर इस रूल के आसपास ही निकलता है, मीन इसलिए इस रूल को हम अच्छी तरह देखना चाहते हैं। तो इसमें हम चेन कौन सी यूज़ कर रहे हैं, इनपुट। जब इनपुट कब यूज़ करते होते हैं, जब traffic आपका firewall की तरफ आ रहा है। तो इस केस में भी हमारा traffic क्या आ रहा है, दोनों टास्क में firewall की तरफ आ रहा है, तो दोनों केसेस में हम जो यूज़ करेंगे वो क्या करेंगे, इनपुट यूज़ करेंगे। तो अब हम पहले टास्क में देखना है कि web server एक्सेस को कैसे ब्लॉक करना है। तो हम रूल कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे आईपी टेबल, हम कौन सी टाइप ऑफ firewall कौन सी है, हमारी फिल्टर है, ऐड कर दे रूल किस डायरेक्शन में, इनपुट पे। क्योंकि अब हम जो web server है वो 80 पोर्ट पे रन करता है और 80 पोर्ट जो आता है वो TCP के अंदर, मीन जो हमारा web server है वो TCP प्रोटोकॉल को यूज़ करता है। तो इसलिए हमें क्या लिखना पड़ेगा कि जब हम ये रूल लिख रहे हैं हमें एक मॉड्यूल लोड करना पड़ेगा। मॉड्यूल का नाम क्या होगा हमारा TCP, और उसके अंदर कौन सा प्रोटोकॉल है, हमने TCP प्रोटोकॉल को यूज़ करना है। अगर हमारे पास कोई ऐसा web server है जैसे T F T P server है, वो UDP पे काम करता है, तो हमें यहाँ पे मॉड्यूल UDP लिखना पड़ेगा, प्रोटोकॉल भी UDP लिखना पड़ेगा। पर क्योंकि हमारा web server 80 पोर्ट पे काम करता है, वो TCP पे काम करता है, तो यहाँ पे हम कह रहे हैं कि भाई iptables TCP module load कर दे, TCP मॉड्यूल के अंदर प्रोटोकॉल TCP यूज़ करना है। कहाँ से traffic आए, हमारा एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट ग्यारह से आए, और firewall के किस पोर्ट की तरफ जाए, यहाँ पे माइनस माइनस डी पोर्ट अस्सी की तरफ जाए, तो उसको क्या कर देना है, ड्रॉप कर देना है। तो हम iptables list करके देख लेंगे तो वो वहाँ पे दिखा देगा, नाम वगैरह दिखा देगा कि हम क्लाइंट 11 से ये करना चाहते हैं। बट कई बार हम ये नाम से ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होते, हम चाहते हैं कि IP एड्रेस दिखाए, तो हम पीछे माइनस एन भी ऑप्शन लगा देते हैं। अब इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे भाई, क्लाइंट 11 पे जाके पहले देखेंगे, ssh करने की कोशिश करेंगे, ssh करने देगा भी, हमने ssh को ब्लॉक ही नहीं किया। फिर क्या करेंगे, यहाँ से elinks करने की कोशिश करेंगे, जैसे elinks करेंगे तो वो नहीं करने देगा, क्या मैसेज आ जाएगा, कनेक्शन टाइम, और हो सकता है ज़्यादा टाइम ले तो हम कंट्रोल सी से कैंसिल कर देंगे। मीन web server को असेस नहीं कर रहा। पर वही हम कमांड अगर 31 क्लाइंट से चला के देखेंगे, हमें देखेंगे कि नहीं, वो एक पेज दिखा रहा है welcome to iptables firewall, तो हमें कोई इशू नहीं है। तो ध्यान रखना, हम इस टास्क को कंप्लीट करने के बाद रूल को डिलीट नहीं करेंगे, क्योंकि बाद में हम देखेंगे कि भाई रूल्स को कैसे सेव करना है, कैसे नहीं करना, ठीक है। तो ये टास्क परफॉर्म करने के बाद हमने ध्यान रखना है कि रूल को डिलीट नहीं करना है।